एक कविता के माध्यम से आप सभी को मैं कहना चाहूंगी कि यह उपचुनाव है और भारी से भारी मात्रा में हमारे आजनिया सुधाकर सिंग जी को विजय भव बनाईएगा पाच तारीक को साइकिल वाला बटन दबा कर क्योंकि बाहरी को भगाना है अपने बेटे को जितान है और यह भारते जनता पाकिसे करने की आवश्यक्ता नहीं है आपकी यह बहन किसी से दरती नहीं है और आप लोगों को कहना चाहती हो कि हम दरते नहीं है तुम्हारी एक कमल की दो डंडियों से हम बिकते नहीं है तुम्हारे चुने हुए घमंडियों से हम समाजवादी है हम डरते नहीं हैं तुम्हारी एक ताना शाही की दो तलवारों से हम जुबते नहीं हैं तुम्हारी जुमला बाजियो लत्याचारों से नफरत पेला कर तुमने धरम हमारा बाटा है अरे जालिम उस देश को बरबाद कर रहे हो जिस देश का तुमन नखाते हो तुम याद करो ताना शाही से तुमने लहू कितना बहाया है नया नया कानुन लाकर कोना कोना जलाया है तुम याद करो वनमानी से तुमने लहू कितना बहाया है बुल्डोजा चलवा कर घर घर जलाया है तुम याद करो महिला सुरक्षा का वादा क्या तुमने निभाया है नावांकन करने जा रही महीला का तुर्क चीर तमने निचवाया है रे नदा धमो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा देने वालो कान खोल कर सुन लो घोशी में कभी की कमेल चिनह का नामों निशान नहीं होगा नेता तो होगा लेकिन जूठा जुमलेबाज और बैमा नहीं होगा बहुत बहुत धन्यवाद और इतने सुंदर सुंदर चेहरे आए मैं आप लोगों के लिए कहना चाहती हूं कि यूहीं सजदज के हमें सुनने आया करो पर बिजलियान हमारे दिलों पर गिराया करो बात मानो बात मानो नजर लग जाएगी आपको हर किसी से खुशी में नजर मिल भी जाए तो घर जाकर निम्बू मिर्ची से अपनी नजर उतारा करो